Hello friend, नमस्कार। तो ऐसे तो आप लोगों ने कटहल की सब्ज़ी कितने प्रकार के बना के खाए होंगे, कितने तरह से। तो आज हम अपने तरह से लाए हैं कटहल का सब्ज़ी, एकदम सिंपल सी रेसिपी है और एकदम आसानी से भी बन जाएगा। तो कैसे बनाएंगे, तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को, घंटी वाले बटन दबाकर ऑल पर क्लिक करें। सबसे पहले वीडियो देखने के लिए वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए।
तो कटहल यहाँ पर हमने 500 ग्राम ले लिए हैं। तो इसको हमने इसका छिलका अच्छे तरह से निकाल लिए हैं। यहाँ पर जो काला काला जो दिख रहा है उसको भी हम अच्छे से छील लेंगे। तो जो हरा वाला पार्ट है उसको हमने छील लिए हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके चाकू के मदद से ऊपर का जो भी है काला सा सब उसको छील लेंगे, अच्छे तरह से छिलका निकाल लेंगे। तो कटहल की सब्जी बनाना तो बिल्कुल आसान है, आसानी से बन जाएगा, तो मटन जैसा लगेगा आपका कटहल का सब्जी। तो एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसमें हम आपको बताएंगे कि कैसे कटहल को छीलना है, कैसे इसको कट करेंगे छोटे-छोटे पीसेस में, और बीच का जो रेशा होता है कैसे निकालेंगे वो भी सारा वीडियो में हम बताएंगे। तो आप लास्ट तक बने रहिएगा। तो इस तरह से हम इसको पीसेस कर लेते हैं। तो छोटे-छोटे पीसेस इसका हम कर लेंगे। उसके बाद जो बीच में का जो रेशा होता है उसको हम निकाल लेंगे, क्योंकि ये अच्छा नहीं लगता है सब्जी में। मट-, मटन जैसा टेस्ट बनेगा और बहुत स्वादिष्ट भी लगता है खाने में। तो इसलिए हम इसका जो रेशा होता है बीच का उसको हम निकाल लेंगे। तो पहले छोटे-छोटे पीसेस करेंगे, उसके बाद इसमें हम निकाल लेंगे, आसानी से निकल जाता है। और कटहल बहुत लोगों को होता है कि कटता नहीं है, अच्छे तरह से काटना भी नहीं आता है। तो इस तरह से आप पूरा वीडियो देख के बना सकते हैं कैसे कटहल कैसे छिलाया, कैसे कटता है और कैसे बनाएंगे। आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर हम एक एक पीस करके सारे कटहल को हमने काट लेंगे और बीच का जो रेशा है वो भी उसका हम काट के हटा देंगे। इस तरह से हमने पानी ले लिए हैं पतीला में, तो उसमें हम पानी में डालते जाएंगे, क्योंकि कटहल में जो भी कस वगैरह होता है वो अच्छे तरह से निकल जाए, तो इसलिए हमने पानी भी ले लिए हैं और काट काट के उसमें हम डालते जाएंगे। तो आप छोटे-छोटे पीस करके काट के उसका रेशा निकाल सकते हैं, चाहे लंबे अभी हमने काटे हैं वैसे भी काट के आप निकाल सकते हैं। तो दोनों तरह से हमने बताया है आपको, जो दोनों तरह अच्छा लग रहा है, जिस तरह से आप बनाना चाहें उसी तरह से आप बना सकते हैं अपने आसानी से। तो यहाँ पर फिर से हम काट के दिखा रहे हैं कि फिर कैसे इसे काटा, काटेंगे इसका रेशा। और छोटे-छोटे पीस करके रेशा काटिएगा तो बहुत अच्छा से आसानी से पीसेस बन जाता है। तो यहाँ पर हमने सारे काट लिए हैं और पानी में हमने इसको डाल देंगे।
तो दस मिनट के करीब में इसको, दस से पंद्रह मिनट के करीब में इसको हम पानी में डाल के छोड़ देंगे। इसको हम ढक्कन लगा के इसको पानी में डाल के छोड़ दिए हैं। यहाँ पर हमने मसाला ले लिए हैं। तो दो हरी मिर्च है, लहसुन है, जीरा है, अदरक है और काली मिर्च है। तो ये सब का हम पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर हमने चार प्याज ले लिए हैं, तो इसको हम कट कर लेंगे। तो जैसे मटन बनता है, मटन में भी प्याज लगता है तभी जाके अच्छा सा टेस्ट आता है। उसी तरह से कटहल के सब्जी में भी मटन का ही स्वाद आएगा। अगर प्याज अब थोड़ा बेसी डालिएगा और एकदम बिल्कुल हलवाई जैसा बनेगा, जो हलवाई लोग बनाते हैं भोज में वैसा बनेगा। तो यहाँ पर हमने एक पैन कढ़ाई चढ़ा दिए हैं और सारे कटहल हमने डाल दिए हैं। यहाँ पर हमने पानी भी डाल दिए हैं। तो थोड़ा सा और हम पानी डाल दिए, नमक डाल देंगे। इसमें को क्या करना है कि इसको हम हल्का सा उबाल लेंगे। तो हल्का सा इसको हम उबाल लेते हैं, जो अच्छी तरह से इसका जो कस वगैरह हो वो निकल जाए। तो देख सकते हैं इस तरह से इसको हम उबाल लेंगे। तो उबाल लेंगे इसको हम पाँच मिनट, पाँच मिनट के लिए अच्छी तरह से उबाल लेना है। तो देख सकते हैं इस तरह से उबल गया है और इसका कलर भी थोड़ा वाइट हो गया है। इसको हम अब निकाल लेंगे। तो इस तरह से आप ज़रूर बनाइएगा, एक एक स्टेप देख के बनाइएगा, आपको बहुत अच्छा बनेगा कटहल की सब्ज़ी, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। आसानी से अपने घर में बना के खा सकते हैं। तो इस तरह से हमने कटहल को उबाल लिए हैं, आप देख सकते हैं। तो इसको हम अब फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हमने दूसरी कढ़ाई ले ली है, इसमें हमने सरसों का तेल डाले हैं और सरसों का तेल मेरा गर्म हो चुका है। तो इसमें हम सारे कटहल के पीसेस से इसमें डाल के इसको फ्राई कर लेंगे। तो अच्छे तरह से इसको हम फ्राई करेंगे। इसमें नमक भी डाल के फ्राई कर सकते हैं, हल्दी भी डाल सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। तो यहाँ पर हमने ऐसे ही फ्राई कर लिए हैं। नमक तो हमने उबाले थे तो उस टाइम डाल दिए थे, इसलिए इसमें नमक अभी हम नहीं डाले हैं। तो इसी तरह से हमने फ्राई कर लिए हैं बिना नमक का। एकदम बिल्कुल सॉफ्ट हो गया। आधा मेरा तो पका हुआ है कटहल, उबालने में और फ्राई करने में आधा पक जाता है। तो यहाँ पर हमने फ्राई कर लिए, उसी में हम थोड़ा सा और तेल डाल दिए हैं। तेल मेरा गर्म हो चुका है। यहाँ पर हमने जीरा डाल दिए, दो सूखी लाल मिर्च, तेज़पत्ता डाल दिए हैं। यहाँ पर हमने जो प्याज काटे थे वो सारे प्याज हम इसमें डाल दिए। तो इस तरह से अच्छे तरह से प्याज को हम भून लेंगे। तो प्याज को अच्छे तरह से भून लेना है, जब तक गोल्डन ब्राउन हो जाए, अच्छी सी खुशबू आने लगे, तब तक प्याज को अच्छी तरह से भून लेना है। इसमें हम दालचीनी भी डाल दिए थे।
यहाँ पर हमने जो लहसुन का पेस्ट जो बनाए थे, लहसुन, अदरक, काली मिर्च का, सारा इसमें हम डाल दिए मसाला और इसको अच्छे तरह से भून लेंगे। तो मसाला को आप अच्छे तरह से भुनिएगा, मसाला को ज़्यादा जलाना नहीं है। यहाँ पर हमने एक चम्मच हल्दी पाउडर रख दिए, आधा चम्मच करीब में लाल मिर्च पाउडर है, एक चम्मच, डेढ़ चम्मच करीब में हमने धनिया पाउडर डाल दिया। तो सारे मसाला को अच्छे तरह से मिला लेंगे और इसको भून लेंगे। इसको में हम थोड़ा सा पानी डाल दिए हैं। तो मसाला में अच्छे से हमने पानी डाल दिए हैं और इसको पानी डाल के इसको थोड़ा सा और भून लेना है। तो लगभग एक दो मिनट के लिए और इसको हम भून लेंगे। तो यहाँ पर हमने नमक डाल दिया स्वाद अनुसार और अच्छी तरह से मस, मसाला को भून लेना है। तो मसाला को ज़रूर अच्छे से भुनिएगा, गैस को मीडियम करके अच्छे से मसाला को भुनिए। कोई भी सब्ज़ी बना रहे हैं तो मसाला को अच्छे से भुनिएगा तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। कोई भी सब्ज़ी बनाइए बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इस तरह से मसाला मेरा भुना गया है। तो अब क्या करें, हम इसमें कटहल डाल दिए हैं और कटहल डाल के इसको भी हमको भून लेना है। तो कटहल में मसाला और कटहल दोनों को हमको मिक्स करके इसको भून लेना है। तो देख सकते कलर भी कितना अच्छा आया है और खाने में तो बिल्कुल लगे कि मटन से कम नहीं है। तो यहाँ पर थोड़ा सा हमने पानी डाल दिए हैं। घर का ही मसाला हम यूज किए हैं, कोई बाहर का मसाला नहीं है। जो घर में हम लोग जो नॉर्मल जो खाते हैं वही मसाला है। तो इस तरह से हमने भून लिए। यहाँ पर हमने गरम मसाला डाल दिए हैं। तो एक चम्मच से करीब में हमने गरम मसाला डाल दिए हैं। गरम मसाला डाल के अच्छे तरह से इसको भून लेना है। तो मसाला हमने गरम मसाला डाल के इसको अच्छे से भून लेना है। तो लगभग मेरा भुना गया है कटहल। इस तरह से हमने अच्छे तरह से इसको भून के और क्या करेंगे, गैस को हमने कम रखा ही है, हाई नहीं किए हैं क्योंकि जल जाएगा। तो यहाँ पर हमने एक कुकर ले लिए हैं। तो कुकर में इसको हम इसमें डाल देंगे। तो कटहल को हमने कुकर में डाल देंगे क्योंकि कुकर में हम सीटी लगाएंगे। हल्का सा तो पक चुका है, लेकिन थोड़ा सा और हम इसमें एक सीटी लगाएंगे, एक दो सीटी लगा देंगे तो अच्छी तरह से ये पक जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं हमने कुकर में डाल दिए हैं और थोड़ा सा हमने पानी भी डाल दिए हैं। तो इसको क्या करेंगे, अब ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगा के एक से दो सीटी इसमें हम लगाएंगे। तो दो सीटी मेरा लग गया है, एक सीटी और लगे तो जल्दी जल्दी ये में दो तीन सीटी लग गया है। तो देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है कटहल का सब्जी, तो इतना अच्छा देखने में लग रहा है टेस्टी। तो सोचिए खाने में कितना अच्छा टेस्ट आएगा। तो एक बार मेरे तरीके से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। और मेरे चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक बट लाइक भी कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।
तो यहाँ पर हमने कटहल की सब्ज़ी निकाल ली है, देख सकते कितना अच्छा लग रहा है, कलर भी बहुत सुंदर है। तब रोटी के साथ या चावल के साथ खा, चाहे पूड़ी कुछ भी के साथ ही आप खा सकते हैं, बहुत टेस्टी बना है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे तरीके से। जो भी मैं वीडियो डालती हूँ एकदम सिंपल सी घर का मसाला से बना के डालती हूँ। तो मेरा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो बाय।